नमस्कार दोस्तों, मैं सुजीत कुमार पंडित आपका YouTube channel Internet Se Sikho में आप सबों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक नई वीडियो के साथ उपस्थित हुआ हूं जो बिहार सरकार की तरफ से रोज़गार मेला के लिए है। और यह वीडियो जो है मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। और सबसे पहले एक बात बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और घंटे के बटन को प्रेस कर देंगे ताकि जो भी वीडियो मैं बनाता हूँ वो आप तक पहुँच सके और सबसे पहले आप हर न्यूज़ की जानकारी प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे थंबनेल में दिया गया है कि बिहार के अड़तीस ज़िलों में रोजगार मेला ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चालू है और किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। और किस ज़िले में कब ज़िले वाइज तिथि घोषित भी की गई है, किस दिन कैसे रजिस्ट्रेशन करें ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। और कौन से ज़िले में किस तारीख को नियोजन, जो मेला नियोजन, रोज़गार मेला नियोजन लगेगा, वो कि कौन कौन से दिनों में लगेगा, वो भी मैं आपको सारी जानकारियाँ इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। सो दोस्तों, आपको इस वीडियो के अंत तक बने रहना है और इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, क्योंकि स्किप अगर करेंगे तो आप कुछ जो है न्यूज़ जो है आपका जो न्यूज़ है वो कुछ न्यूज़ आप जो है न्यूज़ में आपको कुछ रह जाएंगे और आप न्यूज़ से बे, बे, बेरुख हो जाएंगे। सो दोस्तों, आपको जो है इस वीडियो के आपको अंत तक बने रहना है कि जैसे कि आप हमारे थंबनेल में देख सकते हैं, बिहार के अड़तीस ज़िलों में रोजगार मेला ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चालू है, जिला वाइज तिथि घोषित, कैसे करें रजिस्ट्रेशन, सभी लोग अपने अपने ज़िले का डेट ज़रूर देख लें। और इसमें जो है आपको किसी भी प्रकार का कोई फीस नहीं लगेगा, पाँचवीं हो, दसवीं हो, बारहवीं हो, आईटीआई, ग्रेजुएट की कोई भी एजुकेशन के कैंडिडेट्स हैं वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो किस तरह से आपको फॉर्म को फिलअप करना है, तो मैं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन, इसकी नोटिफिकेशन के बारे में जानकारी दे देना चाहता हूं। तो इसके लिए आपको इसके Official वेबसाइट पे जाना होगा, जो इसका Official वेबसाइट मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आप डायरेक्टली जा कर के उस वेबसाइट पे जा कर के आप उस नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं और अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो चलते हैं इसके Official वेबसाइट पे। तो इसका Official वेबसाइट पे जाने से पहले आपको गूगल पे आना है। गूगल पे आने के बाद आपको क्या सर्च करना है वो भी मैं आपको बता दिए देता हूँ। तो चलते हैं इसके Official वेबसाइट पे। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं इसके Official वेबसाइट पे आ चुका हूं और ये इसका Official वेबसाइट है labour dot B I S dot N I C dot in. श्रम संसाधन विभाग की ये ऑफिशियली वेबसाइट है। और आपको जो है सबसे पहले जो न्यूज़ आपको ये दिखाई दे रहा है, नियोजन सह मार्गदर्शन मेला 2019, इस मार्गदर्शन जो लिखा हुआ है इसे आपको क्लिक करना है। आप जैसे इसे क्लिक करेंगे तो इसके नोटिस बोर्ड पे आप चले जाएंगे जो जॉब फेयर के लिए है। और नोटिस बोर्ड पे जाने के बाद आपको जो ये दिखाई दे रहा है दो नंबर में ज्ञापन 820 निदेशालय नियोजक नियोजन अधीनस्थ क्षेत्रीय कार्यालय द्वारा उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बीस में आयोजित की जाने वाली जिला स्तरीय नियोजन मेला के संशोधित समेकित कार्यक्रम के संबंध में। जी हाँ दोस्तों, आप इसे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक डाउनलोड पीडीएफ डाउनलोड करना होगा और उस पीडीएफ डाउनलोड में आपको सारी जानकारियाँ दी गई है। इसका सारा लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाल दूंगा, आप डायरेक्टली जा कर के उस नोटिफिकेशन को आप पढ़ सकते हैं और सारी जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलते हैं नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं। तो नोटिफिकेशन को डाउनलोड मैंने ऑलरेडी कर ले, कर रखा है और जैसा कि आप देख सकते हैं, संसाधन विभाग, निदेशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण नियोजन बिहार पटना। जी हाँ दोस्तों, और आप इसमें देख सकते हैं उपर्युक्त इच्छुक अनुरोध है कि निदेशालय नियोजन द्वारा वर्ष 2019 में आयोजित की जाई 20 में आयोजित की जाने वाली जिला स्तरीय नियोजन मेला के संशोधित समेकित कार्यक्रम इस पात्र पत्र के संकलन पर उपलब्ध कराई जा रही है। सब, सभी संबंधित पदाधिकारी नियोजन मेले के अंतर्गत निर्धारित तिथि के 10 से 15 दिन पूर्व से नियोजन मेले में विस्तृत तैयारी करना सुनिश्चित करेंगे। और इस, ये सारी जानकारी इसमें दी गई है और कौन-कौन से ज़िले में दी गई है वो भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तो वित्तीय वर्ष आप देख सकते हैं कि वित्तीय वर्ष 2019 से 2020 में श्रम संसाधन विभाग द्वारा आयोजित होने वाले जिला स्तरीय नियोजन मेला का समेकित संशोधित प्रस्तावित कार्यक्रम, जो पहला नंबर में भभुआ है, दूसरे नंबर में मुजफ्फरपुर है जो ऑलरेडी इसकी जो है हो चुकी है, और जो सितंबर से स्टार्टिंग एक सितंबर से आपका जो इकतीस अगस्त से एक सितंबर तक जो है वो बक्सर में है, शेखपुरा में आपका पाँच से छः सितंबर है, नालंदा में सात से आठ सितंबर है, और छपरा में चौदह से पंद्रह सितंबर है, अरवल में आपका उन्नीस से बीस सितंबर है, जमुई में इक्कीस से बाईस सितंबर है। निम्न प्रकार से आपको जो है सारे जितनी भी बिहार में अड़तीस ज़िले हैं, अड़तीसों ज़िलों की जो है सूची इसमें दी गई है कि कौन-कौन से ज़िले में कौन-कौन से तारीख में इसकी जो है कौन-कौन से ज़िले में कौन सी तारीख में इसकी नियोजन मेला लगने वाली है। तो आप जैसा कि देख सकते हैं कि भागलपुर ज़िले में भी इसकी दी गई है आपको, भागलपुर ज़िले में आपको दी गई है बारह से तेरह अक्टूबर 2019 और वैशाली ज़िले में अठारह से उन्नीस अक्टूबर 2019 को, और पूर्णिया ज़िले में आपका नौ से दस नवंबर 2019। इसी प्रकार निम्न वर्ग से जो है ना आपकी सारी जितनी भी बिहार में अड़तीस ज़िले हैं, अड़तीसों ज़िले में जो है आपका नियोजन मेला लगने वाला है और नियोजन मेला लगने की जो तारीख है वो भी निर्धारित की गई है इसमें। और दोस्तों मैंने एक बात और बताया था कि आपको किस तरह से इसे रजिस्ट्रेशन करने हैं वो भी मैं आपको बता दिए देता हूँ। तो इसका जो ऑफिशियली वेबसाइट होगा वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका डाल दूंगा और आपको किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है वो भी मैं आपको बता दिया देता हूँ। तो चलते हैं इसके रजिस्ट्रेशन जो पोर्टल है उस पोर्टल पे आपको लेके चलते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये इसका ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन होगा नियोजन मेला के लिए, ये इसका ऑफिशियली वेबसाइट है N C S dot G O V dot in. जी हाँ दोस्तों, ये इसका ऑफिशियली वेबसाइट है जो आपको नियोजन मेले में जो आपको जाने हैं, नियोजन मेले के लिए आपको सम्मिलित होने हैं, उनकी जो है उसकी जो है ये ऑनलाइन प्रोसेस होने वाली है, ऑनलाइन प्रोसेस है, है इसकी। और आपको किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको जो है ये न्यू न्यू यूज़र के लिए आपको इस पर आपको क्लिक करना है और इसे क्लिक करने के बाद आपको जो है इसके ऑफिशियली पेज पे आप चले जाएंगे, जो रजिस्ट्रेशन का पेज है। आप देख सकते हैं कि ये रजिस्ट्रेशन का पेज खुल चुका है और इसमें जो है आपको रजिस्टर एज जो आपको जॉब सीकर को आपको क्लिक करने है, जॉब सीकर में आपको क्लिक करके आपको जो है इसके आगे पेज पे चले जाना है। और इसमें जो है आपको देख देख सकते हैं जॉब सीकर में आपको first name, middle name, last name, उसके बाद gender, date of birth, guardian name, high qualification level जो आपका है, जो आपका हाई क्वालिफिकेशन हो, अगर ग्रेजुएट है तो ग्रेजुएट, इंटर है तो इंटर, मैट्रिक तो मैट्रिक, और स्टेट चुन लेना है, ईमेल आईडी डाल लेना है, मोबाइल नंबर डाल लेना है, पासवर्ड को आपको क्रिएट कर लेना है, यूनिक आईडी जो आपका पैन कार्ड है तो पैन कार्ड या तो आधार कार्ड है आधार कार्ड, कोई भी आपको किसी भी को आपको चुन लेने हैं। और उसके बाद आपको यूज़र नेम आपको बना लेने हैं अपना, और इसमें जो आपका कैप्चा दिया गया है उस कैप्चे को आपको इसमें भर लेने हैं और सबमिट बटन पे आपको क्लिक कर देने हैं। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जो इसका जो एनसीएस के तरफ से जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा उस रजिस्ट्रेशन नंबर पे आप नंबर को आपको लिख लेने हैं और उसके कार्ड को किस तरह से डाउनलोड करने हैं और इसे किस तरह से आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करने हैं, मैं आपको अगले वीडियो के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा किस तरह से आपको इसे रजिस्ट्रेशन करना है और अपना जॉब सीकर का जो है जो नियोजन मेले में आपको आ, उस कार्ड के कार्ड लगेगा उस कार्ड को आपको किस तरह से डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको सारी जानकारी अगले वीडियो में बताऊंगा किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। सो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को इतनी शेयर करें ताकि जो भी कैंडिडेट इसके एलिजिबिलिटी है, जो मे, रोज़गार मेला में सम्मिलित होना चाहते हैं, वो इस रजिस्ट्रेशन को कर रजिस्ट्रेशन को के प्रोसेस को पार कर सके और अपना रजिस्ट्रेशन कर सके और नियोजन मेले में सम्मिलित हो सके। सो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आप सबों का धन्यवाद।